हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं शिवम कुमार और आप देख रहे हैं BSA Tricky Classes. तो फ्रेंड्स, आज की इस क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं आपके साथ में आपके दिल्ली पुलिस कांस्टेबल एग्जाम के लिए जीके जीएस के कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप सब लोग क्लास को अपने सपोर्ट करें, क्लास को अपनी मिल के शेयर करें ताकि इसका बेनिफिट और भी लोगों को मिले। दोस्तों, आशा करते हैं आज की क्लास को आप लोग सपोर्ट करेंगे, शेयर करेंगे, अपने क्लास में 500 प्लस लाइव स्टूडेंट्स भी लेकर के आएंगे। चलिए फ्रेंड्स, आज की इस क्लास को शुरू करते हैं और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। डियर फ्रेंड्स, अगर आपको क्लास अच्छी लगे, पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा, बट इससे पहले अपनी क्लास को आप सब लोग मिलके शेयर कर दीजिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स, आपका पहला प्रश्न है कि आर्थिक एकीकरण के अतिरिक्त कौन सा अफ्रीकी संगठन राजनीतिक संकट के समय सैन्य सहायता भी प्रदान करता है? बहुत अच्छे क्वेश्चन फ्रेंड्स आज की क्लास में डिस्कस करेंगे आपके साथ में, ठीक है। बस आप लोग क्लास को अपने सपोर्ट कीजिएगा, ठीक है। बताइए, apart from the economic integration which African organization also provides military aid in the times of political crisis? Options हैं आपके अफ्रीकन आर्थिक कम्युनिटी, दक्षिण अफ्रीकी राष्ट्रों का आर्थिक सहयोग संग, सह, आर्थिक संगठन, अरब मगरेब यूनियन या पूर्व अफ्रीकी संगठन। कमेंट करें। चलिए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। क्लियर, दक्षिणी अफ्रीकी राष्ट्रों का आर्थिक संगठन जिसको बोलते हैं ECOWAS, economic organisation of South African nations. Clear, तो ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर बी आया हुआ है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए फ्रेंड्स बिल्कुल सही आंसर है। चलिए my dear friends, अब हम देखते हैं आपके लिए इस क्लास का अगला प्रश्न। फ्रेंड्स, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी फसल भूमध्य रेखीय फसल नहीं है? Which of the following crops is not an equatorial crop? तो इनमें से कौन सी जो है भूमध्य रेखीय फसल नहीं है, बताएं। ऑप्शन है आपके नारियल, रबड़, ऑयल पॉम या केला। बताइए इनमें से कौन सी भूमध्य रेखीय फसल नहीं है? इस क्वेश्चन का right answer friends option D होगा, केला। ठीक है, जो केला है ये हमारी भूमध्य रेखीय फसल नहीं होती है। तो इसमें जिनका भी आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन डी आया हुआ है बिल्कुल सही उत्तर है उनका, केला। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स फटाफट से अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न फ्रेंड्स आपके सामने कि म्यांमार की अंतर्राष्ट्रीय सीमा निम्नलिखित में से किस देश के साथ नहीं लगती है? Myanmar does not share an international border with which of the following countries. बताइए कि म्यांमार की अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश के साथ नहीं लगती है। ऑप्शन है आपके लाओस, थाईलैंड, वियतनाम या भारत। बताइए बताइए म्यांमार जो म्यांमार की अंतर्राष्ट्रीय सीमा है वो किस देश के साथ नहीं लगती है? चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर साथियों अगर आप चुने हैं ऑप्शन सी वियतनाम। ठीक है, म्यांमार के उत्तर में कौन सा है? चीन है। उत्तर पूर्व में जो है आ, वियतनाम है। ठीक है, इसके अलावा म्यांमार के पूर्व में क्या है? म्यांमार के जो पूर्व में है लाओस। ठीक है, और लास्ट में जो है ये बांग्लादेश और अंडमान सागर से भी म्यांमार की पश्चिमी सीमा लगती है। तो ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन सी आया हुआ है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स आपका काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, बताना है आपको कि निम्नलिखित में से किस अवधारणा में यह माना जाता है कि मानव का जीवन व व्यवहार वातावरण द्वारा निश्चित किया जाता है। In which of the following concepts it is believed that the life and the behaviour of human beings are determined by the environment. बताइए कि किस अवधारणा में माना जाता है कि मानव का जीवन और व्यवहार वातावरण द्वारा निश्चित होता है। ऑप्शन है आपके संभाव्यवाद, वातावरण निश्चयवाद, नवनिश्चयवाद, स्टॉप एंड गो निश्चयवाद। कमेंट करें। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी वातावरण निश्चयवाद। क्लियर, तो ऑप्शन बी जिनका भी आंसर आया हुआ है इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, वातावरण निश्चयवाद। ठीक है, तो इसमें ऐसा एक ऐसी अवधारणा जिसमें ये माना गया है कि जो मानव का जीवन है वो व्यवहार और वातावरण पर जो है निश्चित निश्चय होता है, निर्भर होता है। ठीक है, तो ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन बी आया हुआ है वेरी गुड। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। डियर फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि पृथ्वी की किस परत को सियाल भी कहा जाता है? Which layer of the earth is also called sial. तो कोर, भूपर्पटी, मेंटल या उपरोक्त में से कोई नहीं। बताइए कि पृथ्वी की किस परत को सियाल भी कहा जाता है।
इस प्रश्न का सही उत्तर साथियों होगा ऑप्शन बी, भूपर्पटी। ठीक है, पृथ्वी की जो भूपर्पटी परत होती है इसको हम सियाल भी कहते हैं। ठीक है, और ये जो भूपर्पटी होती है ये किसकी बनी होती है? सिलिका और एल्यूमिनियम की ये बनी होती है। ठीक है, इसके अलावा जो पृथ्वी की दूसरी परत होती है इसको जो मेटल होती है इसको सीमा कहते हैं। मेटल को क्या बोलते हैं? मेंटल को हम सीमा कहते हैं। ठीक है, चलिए ये किसकी बनी होती है? तो ये सिलिकॉन और मैग्नीशियम की बनी होती है। ठीक है, जो हमारी कोर होती है, कोर को क्या बोलते हैं फ्रेंड्स? तो कोर को नीफे के नाम से जानते हैं। आर एस में कोर को नीफे के नाम से जानते हैं। क्लियर? चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसे प्राथमिक चट्टानें कहा जाता है? बताएं, which of the following are called primary rocks. बताइए किसको जब प्राथमिक चट्टानें कहा जाता है? ऑप्शन आपके आग्नेय चट्टान, रूपांतरित चट्टान, अवसादी चट्टान या उपरोक्त में से कोई नहीं। बताइए फ्रेंड्स कि प्राथमिक चट्टानें किनको बोलते हैं। चलिए, तो आपके इस क्वेश्चन का right answer friends option E होगा, आग्नेय चट्टान। क्लियर? तो किसको जब प्राथमिक चट्टान कहते हैं? तो आग्नेय चट्टानों को हम प्राथमिक चट्टान कहते हैं। ठीक है, जो आग्नेय चट्टान होती है फ्रेंड्स, इनका निर्माण किससे होता है? इनका तो निर्माण है ये पिघले हुए जो, जो पिघला हुआ लावा होता है ना, जब ये ठंडा हो जाता है तब होता है। तो इसमें जिनका आंसर ऑप्शन फर्स्ट आया हुआ बिल्कुल सही उत्तर है उनका। इसके अलावा जो हमारी मेटामॉर्फिक रॉक्स होती हैं, इनका निक्षेपों के द्वारा होता है निर्माण। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि पंपास नाम घास के मैदान किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? In which region are the pampas grasslands found. तो पंपास नाम के जो घास के मैदान होते हैं वो कहाँ पाए जाते हैं? ऑप्शन आपके दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया या यूरोप। कमेंट करें। ठीक है फ्रेंड्स, तो पंपास घास के मैदान किसको जानते हैं आपको बताना था। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, दक्षिणी America. Clear? So option B is the right answer of this question. इसके अलावा फ्रेंड्स जो अर्जेंटीना में घास के मैदान होते हैं ना, इनको भी पंपास हम बोलते हैं। ठीक है, अमेरिका में जो घास के मैदान होते हैं इनको क्या बोलते हैं? प्रेयरी। ठीक है, अफ्रीका के जो घास के मैदान होते हैं इनको क्या बोलते हैं हम? वेल्ड। ठीक है, और एशिया में क्या बोलते हैं? स्टेपी। क्लियर? और ऑस्ट्रेलिया में क्या बोलते हैं घास के मैदानों को? तो उनको बोलते हैं डाउन्स। आ रहा है समझ में? तीन चीज़ों को याद रखेंगे आप लोग। तो ऐसे में जिनका भी आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन बी आया हुआ है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए डियर फ्रेंड्स, अब हम ले चलते हैं आपको आगे अगले प्रश्न की तरफ।
अगला प्रश्न फ्रेंड्स कि मेडिसिन रेखा को अन्य किस नाम से जाना जाता है? What is the other name of medicine line? तो मेडिसिन रेखा को और किस नाम से जानते हैं? ऑप्शन है आपके सत्तरवां उत्तरी समांतर, उनतालीसवां उत्तरी समांतर, उनचासवां उत्तरी समांतर या उनसठवां उत्तरी समांतर। कमेंट करें। चलिए तो फ्रेंड्स जो मेडिसिन रेखा होती है इसको हम जानते हैं उनचासवीं समांतर के नाम से, ठीक है। तो इसमें जिनका भी आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन सी आया हुआ है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। तो ये उनचासवां उत्तरी समांतर होता है। क्लियर फ्रेंड्स? चलिए, सो ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर सी आया हुआ है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है, उनचासवां उत्तरी समांतर। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स फटाफट से अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स कि सूर्य का द्रव्यमान और सौरमंडल का कुल कितना प्रतिशत है? सौर तो सूर्य का जो द्रव्यमान है सौरमंडल का कुल कितना प्रतिशत है बताएं। ऑप्शन है आपके निन्यानवे दशमलव दो जीरो दो प्रतिशत, तिरानवे दशमलव दो चार प्रतिशत, अट्ठानवे दशमलव दो जीरो प्रतिशत, निन्यानवे दशमलव आठ प्रतिशत। कमेंट करें। चलिए तो फ्रेंड्स आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है आपका ऑप्शन नंबर डी 99.8%। क्लियर कितना है? 99.8%। तो ऐसे में जिनका भी answer friends option number D आया हुआ है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर होगा फ्रेंड्स। ओके, चलिए तो अब हम ले चलते हैं आपको आगे इस क्लास के अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न फ्रेंड्स कि माउंट मैकिनले किस महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत है? The Mount McKinley is the largest mountain of which continent? बताएं कि माउंट मैकिनले किस महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत है। ऑप्शन है आपके उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, यूरोप या अफ्रीका। कमेंट करें। चलिए, तो माउंट मैकिनले जो है ये हमारा उत्तरी अमेरिका का सबसे ऊंचा पर्वत है, ठीक है। तो इसमें जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर ए आया हुआ है बिल्कुल सही उत्तर है उनका, ठीक है। इसके अलावा माउंट मैकिनले को अब किस नाम से जानते हैं? तो फ्रेंड्स इसको जो है अब देनाली के नाम से जानते हैं।
ठीक है, तो इसको जो है फ्रेंड्स हम देनाली के नाम से जानते हैं, याद रखेंगे। और ये जो है आ, उत्तरी अमेरिका महाद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत है। क्लियर। चलिए देखते हैं इस क्लास का हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स आपके सामने की प्रेरी नामक चारागाह किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? In which region are the prairie pasture found? बताइए कि प्रेरी नामक जो चारागाह है वो किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? ऑप्शन है आपके उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, अफ्रीका या एशिया। कमेंट करें। चलिए तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स अगर आप चुने हैं आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, ठीक है, उत्तरी अमेरिका। क्लियर फ्रेंड्स, आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने ऑप्शन नंबर फर्स्ट चुना हुआ है तो बिल्कुल सही आंसर है आपका, तो ये उत्तरी अमेरिका में पाए जाते हैं। ओके, तो फ्रेंड्स अगर आपने चुना है आपके इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर फर्स्ट, तो ये बिल्कुल सही आंसर है आपका। क्लियर। चलिए देखते हैं इस क्लास का हम अगला प्रश्न। तो फ्रेंड्स आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि भाई जिन भी लोगों ने क्लास को भी अपने लाइक नहीं किया है, सब लोग क्लास को अपने लाइक करते रहिए, ठीक है, और क्लास को अपने शेयर भी करते रहें, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स आपके सामने की निम्नलिखित में से किस मृदा में खनिज की पर्याप्त मात्रा होती है? बताइए तो किस मृदा में खनिज की पर्याप्त मात्रा होती है बताएं। ऑप्शंस हैं आपके अलुवियल मृदा, काली मिट्टी, लाल मिट्टी या लेटेराइट मिट्टी। बताइए किस मृदा में जो है खनिज की पर्याप्त मात्रा होती है। चलिए तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स हो जाएगा हमारा option number B, black soil, ठीक है, यानी कि काली मिट्टी, ठीक है। तो फ्रेंड जो काली मिट्टी होती है इसमें जो खनिज की जो है सबसे ज़्यादा मात्रा पाई जाती है। इसके अलावा फ्रेंड जो काली मिट्टी होती है तो ये हमारे भारत में लगभग चालीस प्रतिशत विस्तार जो है ये काली मिट्टी का ही है। क्लियर। तो ऐसे में जिनका भी answer friends option number B आया हुआ है, बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अब हम देखते हैं साथियों इस क्लास का फ्रेंड्स फटाफट से अगला क्वेश्चन।
अगला प्रश्न फ्रेंड्स आपके सामने की हेमेटाइट और मैग्नेटाइट किसकी किस्में हैं, कमेंट करें। What are the types of hematites and magnetite, बताइए कि हेमेटाइट और मैग्नेटाइट किसकी किस्में हैं। ऑप्शन है आपके लौह अयस्क, तांबा अयस्क, मैंगनीज अयस्क या जिंक अयस्क। बताइए कि हेमेटाइट और मैग्नेटाइट ये किसकी किस्में हैं, कमेंट करें। चलिए फ्रेंड्स हम बात करते हैं आपके इस क्वेश्चन के राइट आंसर की, ठीक है। तो हेमेटाइट और मैग्नेटाइट, क्लियर। तो ये जो है लौह अयस्क की किस्में होती हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स हो जाएगा हमारा option number A, iron ore या लौह अयस्क। क्लियर। ऑप्शन फर्स्ट जिनका भी आंसर आया हुआ है इस क्वेश्चन के लिए वो आपका इस क्वेश्चन में फ्रेंड्स बिल्कुल सही आंसर है। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स फटाफट से अगला प्रश्न। अगला प्रश्न फ्रेंड्स आपके सामने की एडाफोलॉजी का संबंध निम्नलिखित में से किस से है, बताइए। Edaphology is related to which of the following. तो एडाफोलॉजी का संबंध किससे है बताएं। ऑप्शन है आपके फ्रेंड्स मानव विकास का मृदा पर प्रभाव, नेक्स्ट ऑप्शन है आपका मृदा का मानव विकास पर, पर प्रभाव, नेक्स्ट ऑप्शन फ्रेंड्स आपका है कि सजीव प्राणियों पर मृदा का प्रभाव, ये इनमें से कोई नहीं। बताइए कि एडल्फोलॉजी का संबंध किससे है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स होगा ऑप्शन सी, सजीव प्राणियों पर मृदा का प्रभाव। क्लियर। तो इसमें जिनका भी आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन सी आया हुआ है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। तो सजीव प्राणियों पर मृदा का प्रभाव, इस इसको हम बोलते हैं एडाफोलॉजी, ठीक है ना, एडाफोलॉजी। तो ऐसे में जिनका भी आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन सी आया हुआ है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स हम फटाफट से अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से कौन सी भूमध्य रेखा को दो बार पार करती है? Which of the following river crosses the equator twice. बताइए कि इनमें से कौन सी नदी जो है भूमध्य रेखा को दो बार पार करती है। तो ऑप्शन है आपके नील, अमेजन, कॉन्गो या उपरोक्त में से कोई नहीं। बताएं कि इनमें से कौन सी नदी वो है जो कि भूमध्य रेखा को दो बार पार करती है।
चलिए आपके इस क्वेश्चन का right answer friends option C होगा, कॉन्गो। ये मेरी कॉन्गो नदी है, ठीक है। अब फ्रेंड्स बात करते हैं कॉन्गो नदी की। तो कॉन्गो नदी है फ्रेंड्स, ये नील नदी के बाद अफ्रीका की दूसरी सबसे लंबी नदी है, ठीक है। इसके अलावा इसकी कुल लंबाई कितनी है कॉन्गो नदी की, तो 4700 किलोमीटर, क्लियर। और अगर हम विश्व की बात करें तो विश्व में नौवें नंबर पर आती है, तो विश्व की नवीं सबसे लंबी नदी है। ओके, तो ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन सी आया हुआ है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अब हम देखते हैं फ्रेंड्स आपको इस क्लास का, देखते हैं आपके लिए इस क्लास का अगला क्वेश्चन। डियर फ्रेंड्स आपका अगला क्वेश्चन है कि कैस्पियन सागर, अराल सागर, सॉरी यस कैस्पियन सागर, अराल सागर, काला सागर और लाल सागर में कौन सा सागर बंद नहीं है? बहुत बार क्वेश्चन को मैंने डिस्कस किया है आपके साथ में, तो आप इसको गलत नहीं करेंगे आप लोग, ठीक है। चलिए बताइए, Caspian Sea, Aral Sea and Black Sea and Red Sea, which of the following is not closed? Option है आपके अराल सागर, काला सागर, लाल सागर या उपरोक्त में से कोई नहीं। चलिए बताइए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन सी, लाल सागर, रेड सी। ओके, तो इसमें जिनका आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन सी आया हुआ है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। तो ये हमारा लाल सागर है, ठीक है। चलिए दोस्तों अब हम ले चलते हैं आपको आगे इस क्लास के अगले प्रश्न की तरफ। डियर फ्रेंड्स आपका अगला क्वेश्चन है, फ्रेंड्स आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से फिर से रिक्वेस्ट करेंगे भाई सब लोग क्लास को अपने फ्रेंड्स सपोर्ट जरूर करें, ठीक है। तो प्लीज़ फ्रेंड्स सब लोग क्लास को अपने सपोर्ट जरूर करें, क्लास को शेयर करके। ओके, चलिए तो फ्रेंड्स सब लोग क्लास को अपने शेयर कीजिए फटाफट से। ऑप्शन है आपके, चलिए क्वेश्चन आपका है कि जापान, दक्षिण कोरिया, चीन और रूस की सीमा, सॉरी, रूस में से किसकी सीमा जापान सागर से नहीं लगती है? बताइए। Japan, South Korea and North Korea, China and Russia, whose borders not share with Sea of Japan. तो ऑप्शन है आपके रूस, चीन या उत्तर कोरिया या उपरोक्त में से कोई नहीं। चलिए बताएं इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स फटाफट से कमेंट करें।
इसमें जिनका आंसर ऑप्शन सी आया हुआ है बिल्कुल सही उत्तर है उनका, उत्तर कोरिया। क्लियर? तो ऐसे में जिनका भी आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन सी आया हुआ है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। ओके, उत्तर कोरिया की सीमा नहीं लगती है। ओके फ्रेंड्स, तो ऑप्शन सी अगर आप चुने इस क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल सही आंसर यह है आपका। चलिए डियर फ्रेंड्स, अब हम देखते हैं आपके लिए इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स आपके सामने की चक्रवात के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? बताइए। Which of the following statement are correct regarding cyclones? बताइए चक्रवात के संदर्भ में इनमें से कौन सा कथन सही है हमारा है। ऑप्शंस हैं सही है। ऑप्शंस हैं आपके फ्रेंड्स, यह उत्तरी गोलार्ध में घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में जबकि दक्षिणी गोलार्ध में घड़ी की सुई की दिशा में घूमता है। नेक्स्ट ऑप्शन है आपका, यह उत्तरी गोलार्ध में घड़ी की दिशा में जबकि दक्षिणी गोलार्ध में घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में घूमता है। नेक्स्ट ऑप्शन है आपका, यह किसी भी दिशा में नहीं घूम सकता है, यह उपरोक्त में से कोई भी नहीं। चलिए फ्रेंड्स बताइए। चलिए डियर फ्रेंड्स, तो आपके इस क्वेश्चन का जो है राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, यह उत्तरी गोलार्ध में, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स यह उत्तरी गोलार्ध में घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में जबकि दक्षिणी गोलार्ध में घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में घूमता है, ठीक है। तो ये हमारा सही आंसर है। क्लियर? तो ऐसे में जिनका भी आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर हमारा ए आया हुआ है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए माय डियर फ्रेंड्स, अब हम ले चलते हैं आपको आगे इस क्लास के अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स आपके सामने की निम्न दाब वायु क्षेत्र में, ठीक है ना। तो प्रश्न आपका है फ्रेंड्स कि निम्न दाब क्षेत्र में वायु का अंदर की ओर एक वृत्त में घूमना क्या कहलाता है? What is inward movement of air in a low pressure area in a circle called? Option आपके प्रतिचक्रवात, चक्रवात, फ्रंट या सुनामी। कमेंट करें।
चलिए फ्रेंड्स, इसको बोलते हैं चक्रवात, साइक्लोन। ठीक है, तो निम्न वायु दाब क्षेत्र, निम्न दाब क्षेत्र में वायु का अंदर की ओर एक वृत्त में घूमना, इसको चक्रवात कहते हैं। क्लियर? तो ऐसे में जिनका भी answer friends option number B आया हुआ है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स आपके लिए इस क्लास का हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स कि बर्फ का विशाल क्षेत्र जो धीरे धीरे पहाड़ी से नीचे पिघल कर खिसकता रहता है उसे क्या कहा जाता है, बताइए। तो बर्फ का वह विशाल क्षेत्र जो कि पहाड़ी से नीचे खिसक कर पिघलता रहता है, पिघल कर खिसकता रहता है, उसे क्या कहा जाता है? ऑप्शन है आपके ग्लेशियर, आइसबर्ग, तूफान या धुंध। कमेंट करें। चलिए फ्रेंड्स, आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने चुना है आपका ऑप्शन नंबर ए ग्लेशियर। ठीक है, तो इनको हिमनद भी बोलते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो इनको हिमनद के नाम से भी जानते हैं, इनको क्या बोलते हैं, ग्लेशियर कहते हैं। क्लियर? तो ऐसे में जिनका भी answer friends option number A आया हुआ है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए my dear friends, अब हम ले चलते हैं आपको आगे इस क्लास के अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा ऐतिहासिक स्मारक प्राचीन विश्व के अजूबों में शुमार नहीं है? Which of the following historical monument is not is not one of the wonders of the ancient world? बताइए। ऑप्शन है आपके ओलंपिया में जीएस की मूर्ति, चीन की महान दीवार, कोलोसस ऑफ the roads या ताजमहल। कमेंट करें। चलिए तो फ्रेंड्स हम बात करते हैं आपके इस क्वेश्चन के राइट आंसर की। ठीक है, तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स अगर आपने चुना है आपका ऑप्शन नंबर बी, चीन की महान दीवार। ठीक है, the great wall of China. Clear? देखिए विश्व के सात अजूबे कौन कौन से हैं? ये जो मिस्र के पिरामिड है, फिर बेबीलोन का हैंगिंग गार्डन, ठीक है, ओलंपिया में जीसस की मूर्ति, Colossus of the Rhodes, Taj Mahal, ठीक है, फिर आपका है ये हल्का नारस का मकबरा, ओके, और फिर ये आता है एफिसस में अर्टेमस मंदिर। तो ये सात आपके अजूबे हैं। क्लियर? चलिए My dear friends, अब हम ले चलते हैं आपको आगे इस क्लास के अगले क्वेश्चन की तरफ। साथियों, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस देश को विश्व का चीनी का कटोरा कहा जाता है? बताइए। Which of the following country is known as the sugar bowl of the world? Norway, Sweden, Bharat या क्यूबा? क्यूबा। बताइए कि किस देश को विश्व का चीनी का कटोरा कहा जाता है, कमेंट करें। ऑप्शंस हैं आपके, चलो ऑप्शन मैंने पढ़ दिया है, बताएं। चलिए, तो ये हमारा क्यूबा है। क्यूबा किसके समीप स्थित है? तो ये जो कैरेबियन सागर के समीप स्थित है। ठीक है फ्रेंड्स, क्यूबा या कैरेबियन सागर के समीप स्थित है। ओके, तो ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर डी आया हुआ है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए फ्रेंड्स बिल्कुल सही आंसर है। चलिए my dear friends, अब हम ले चलते हैं आपको आगे इस क्लास के अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन है कि चलिए बताइए कि अरब, आपका अगला क्वेश्चन है कि अरब प्रायद्वीप निम्नलिखित में से किस कारण से महत्वपूर्ण है? The Arabian Peninsula is important for which of the following reasons? तो ऑप्शन है आपकी इसकी स्थिति, तेल व प्राकृतिक गैस के विशाल भंडार, बंदरगाह नगर या खनिजों के विशाल भंडार। बताइए कि अरब प्रायद्वीप किस कारण से महत्वपूर्ण है। चलिए तो हम बात करते हैं इसके आंसर की। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तेल व प्राकृतिक गैस के विशाल भंडार। ठीक है, तो तेल व प्राकृतिक गैस के विशाल भंडार जो है ये अरब प्रायद्वीप में पाए जाते हैं और इसी कारण से ये जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इसमें जिनका भी answer friends option number B आया हुआ है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, तेल व प्राकृतिक गैस के विशाल भंडार। चलिए देखते हैं इस क्लास का हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न फ्रेंड्स कि विशाल की पेट, सॉरी, विज्ञान की पेट्रोलॉजी शाखा का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? With which of the following is the petrology branch of science related? विज्ञान की पेट्रोलॉजी शाखा का संबंध किससे है? ऑप्शन है आपके तेल व प्राकृतिक गैस, खना, चट्टान व खनिज, जीवाश्म या मृदा।
तो फ्रेंड्स ये चट्टान व खनिजों से, क्लियर। तो ऐसे में जिनका भी आंसर ऑप्शन नंबर बी आया हुआ है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है। तो चट्टान और खनिजों से संबंधित इसका है। Option B is the right answer of this question. Okay, चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स फटाफट से अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि गोंडवाना नामक सुपर महाद्वीप के दौरान सॉरी गोंडवाना नामक सुपर महाद्वीप के दौरान भारत के साथ और कौन से क्षेत्र इसमें शामिल थे? What other areas were included in with India during the super continent of called Gondwana? तो ऑप्शन है आपके अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया, केवल ऑस्ट्रेलिया या केवल अफ्रीका। कमेंट करें। चलिए तो फ्रेंड्स आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अफ्रीका और दक्षिण अमेरिका, सॉरी अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया। क्लियर। तो अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया, तो ऑप्शन ए जिनका भी आंसर आया हुआ है फ्रेंड्स आपके इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर वो है आपका। चलिए माय डियर फ्रेंड्स अब हम ले चलते हैं आपको आगे इस क्लास के अगले प्रश्न की तरफ। फ्रेंड्स अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस देश का नाम अक्षांश पर आधारित है? Which of the following countries name is based on the latitude? बताइए कि किस देश का जो नाम है वो जो है उस देश के अक्षांश पर आधारित है। ऑप्शंस हैं आपके कैनरी महाद्वीप, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया या इक्वाडोर। कमेंट करें। इक्वाडोर। क्लियर। ऑप्शन डी जिनका भी आंसर आया हुआ है इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न, किस, किसी बल के कारण, सॉरी किस बल के कारण ऐसा होना चाहिए यहाँ पे, है ना। तो किस बल के कारण दो चट्टानों में, दो चट्टानों के आपस में टकराने को क्या कहा जाता है? देखिए वो बल क्या कह-, कहलाएगा जिससे दो चट्टानें आपस में टकरा जाती हैं। तो ऑप्शन है आपके घर्षण, अपरदन, सूर्यताप या एकाकीपन। तो किसी बल के कारण जब दो चट्टानें आपस में टकरा जाती हैं तो इसको क्या बोलेंगे? तो देखिए जब दो चट्टानें आपस में टकराती हैं फ्रेंड्स तो इसको क्या बोलेंगे? इसको फ्रिक्शन कहेंगे, घर्षण। क्लियर, क्या बोलेंगे? फ्रिक्शन, घर्षण कहेंगे। तो ऑप्शन ए जिनका भी आंसर आया हुआ है बिल्कुल सही उत्तर है उनका। ठीक है, चलिए माय डियर फ्रेंड्स देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो आगे बढ़ने से पहले आप सब लोग क्लास को शेयर कीजिए, क्लास को फ्रेंड्स अपने शेयर कीजिए। क्लास में अपने कम से कम तो कम से कम 350 प्लस लाइव स्टूडेंट्स आप लेकर के आएँ। ठीक है, तो सब लोग क्लास को अपने फ्रेंड्स शेयर कीजिए फटाफट से। ओके, चलिए तो अब हम देखते हैं फ्रेंड्स आपके लिए इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न फ्रेंड्स कि सिलोन का नाम बदलकर श्रीलंका कब रखा गया? बताएं, when was Ceylon renamed as Sri Lanka? तो सिलोन का नाम बदलकर श्रीलंका कब रखा गया था बताएं। ऑप्शन है आपके 1960, 1970, 1972, 1975। बताइए कि सिलोन का नाम बदलकर श्रीलंका कब रखा गया था। चलिए तो फ्रेंड्स आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर तो होगा ऑप्शन नंबर सी, 1972, 1972। तो 1972 में सिलोन का नाम बदलकर श्रीलंका रखा गया था। इसके अलावा फ्रेंड देखिए जो सिलोन है, यानी कि जो हमारा श्रीलंका है, इसको ब्रिटिश ने इसका नाम रखा था सिलोन। ठीक है, और बाद में 1948 में ये आज़ाद हुआ, ठीक है, ब्रिटिश शासन से, और 1972 में इसका नाम श्रीलंका कर दिया गया था। क्लियर, तो ऐसे में जिनका भी answer friends option number C आया हुआ है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स आपके लिए इस क्लास का हम अगला प्रश्न।
फ्रेंड्स अगला प्रश्न है कि प्राकृतिक रबर का अधिकतर उत्पादन किस क्षेत्र में किया जाता है? बताइए कि प्राकृतिक रबर का जो सबसे अधिक उत्पादन है वो किस क्षेत्र में किया जाता है? In which area is the maximum production of natural rubber? Options हैं आपके दक्षिण सॉरी अमेरिका, दक्षिण पूर्व एशिया, पश्चिमी यूरोप, एशिया। कमेंट करें। चलिए तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी, दक्षिण पूर्व एशिया। क्लियर? तो फ्रेंड्स आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपने ऑप्शन नंबर बी चुना हुआ है तो ये आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है, दक्षिण पूर्व एशिया। ओके फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं फ्रेंड्स आपके लिए इस क्लास का हम अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, मानक समय जोन के अनुसार पृथ्वी को कितने खंडों में बांटा गया है? बताइए। Into how many divisions is the earth divided according to the Indian standard time zone? बताइए कि मानक समय के अनुसार पृथ्वी को कितने खंडों में बांटा गया है? तो ऑप्शन है आपके बारह, चौबीस, छत्तीस या बयालीस। कमेंट करें। चलिए तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर फ्रेंड्स होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, चौबीस। कितने? तो इसको चौबीस खंडों में बांटा गया है। तो इसमें जिनका भी आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन बी आया हुआ है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर होगा। ओके, चलिए माय डियर फ्रेंड्स ले चलते हैं आपको आगे इस क्लास के अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों अगला प्रश्न है कि विश्व की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील कौन सी है? Which is the world's largest fresh water lake? विश्व की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील बताएं। तो ऑप्शन है आपके कैस्पियन सागर, बैकॉल झील, लेक सुपीरियर या नीरो झील। बताएं।
Option C lake Superior. Clear? तो ऑप्शन सी जिनका भी आंसर आया हुआ है इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। तो विश्व की सबसे बड़ी ताज़े पानी की झील कौन सी है? तो हम ताज़े पानी की बात कर रहे हैं, ठीक है, ये ध्यान ले, हमें ध्यान में रखिएगा आप लोग, तो लेक सुपीरियर होती है, ठीक है। तो ऑप्शन सी अगर आपने चुना हुआ है अपने इस क्वेश्चन का आंसर, तो ये बिल्कुल सही आंसर है आपका। चलिए अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से कौन सा संगठन अल्पाधिकारियों के बीच समझौते का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है? Which of the following organization is the best example of compromise between oligopoly? तो कौन सा संगठन अल्पाधिकारियों के बीच समझौते का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है बताएं। गैट, डब्ल्यू टी ओ, डब्ल्यू ई एफ या ओपेक? कमेंट करें। ये ओपेक है, ठीक है। ओपेक जो है ये एक ऐसा संगठन है जो कि, जो कि तेल क्षेत्र में सबसे बड़ा इसको संगठन माना जाता है, ठीक है। इसमें जो है, ओपेक में कौन कौन से देश शामिल हैं? कुवैत, लीबिया, नाइजीरिया, संयुक्त अरब अमीरात, इक्वाडोर, ईरान, इराक, ठीक है, ये सब ओपेक के संगठन में शामिल देश हैं। ऑप्शन डी जिनका भी आंसर आया हुआ है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस प्रकार के तापमान में उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन पाए जाते हैं? Tropical deciduous forests are found in which of the following types of temperatures? तो ऑप्शन आपके मेगाथर्म, मेसोथर्म, माइक्रोथर्म, हेकिस्टोथर्म। कमेंट करें। Option B mesotherm.
ओके, ऑप्शन बी जिनका भी आंसर आया हुआ है वो इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है, तो मेसोथर्म है। ओके, चलिए तो अब हम देखते हैं इस क्लास का अगला क्वेश्चन। मेसोथर्म में क्या होता है? इसमें उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन पाए जाते हैं। ठीक है, चलिए डियर फ्रेंड्स, अब उष्णकटिबंधीय वर्ण पर्णपाती जो वन होते हैं वहाँ पे कितने सेंटीमीटर की वर्षा होनी चाहिए? तो 70 से 200 सेंटीमीटर वर्षा होती है वहाँ पे। ठीक है, चलिए देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स हम अब अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आपका दोस्तों की राष्ट्रमंडल समूह में कुल कितने स्वतंत्र देश शामिल हैं? How many independent countries are included in the Commonwealth of Nations? बताइए, राष्ट्रमंडल समूह में कुल कितने स्वतंत्र देश शामिल हैं? ऑप्शन आपके बावन, तिरपन, छप्पन या अट्ठावन। कमेंट करें। तो इसका आंसर अपने होमवर्क में बताइएगा आप लोग। ठीक है, कितने स्वतंत्र देश शामिल हैं। दोस्तों आपका अगला प्रश्न है कि विश्व का सबसे बड़ा भूतापीय ऊर्जा प्लांट किस देश में स्थित है? In which country is the world's largest geothermal power plant located? तो विश्व का सबसे बड़ा भूतापीय ऊर्जा प्लांट किस देश में स्थित है बताएं। ऑप्शन है आपके अमेरिका, कनाडा, केन्या या चीन। तो फ्रेंड्स विश्व का सबसे बड़ा भूतापीय ऊर्जा प्लांट है ये अमेरिका के कैलिफोर्निया में है। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स हमारा ऑप्शन नंबर ए आंसर। तो ये कहाँ पे है? तो ये अमेरिका के कैलिफोर्निया में है। तो इसमें जिनका भी answer friends option number A आया हुआ है वो आपका इस क्वेश्चन में बिल्कुल सही उत्तर है। तो अमेरिका के कैलिफोर्निया में है ये। चलिए फ्रेंड्स अब हम देखते हैं आपके लिए इस क्लास का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से किस अफ्रीकी देश को पहले न्यासालैंड के नाम से जाना जाता था? बताइए। Which of the following African country was formerly known as Nyasaland? पहले किसको न्यासालैंड के नाम से जानते थे बताएं। ऑप्शन है आपके तंजानिया, मलावी, मोजाम्बिक या बोत्सवाना। कमेंट करें।
Option B Malawi. तो मलावी को, मलावी को पहले जो है न्यासालैंड के नाम से जाना जाता था। ओके, तो ऑप्शन बी जिनका भी आंसर आया हुआ है वो इसमें सही उत्तर है आपका। चलिए अब हम देखते हैं इस क्लास का फ्रेंड्स फटाफट से अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा पर्वत आइबेरियन प्रायद्वीप को शेष यूरोप महाद्वीप से अलग करता है? Which of the following mountain separates the Iberian Peninsula from the rest of the continent of Europe? तो कॉर्बेट पर्वत, जुरा पर्वत, पायरनीज या मोंट ब्लांक मेसिफ। तो कौन सा पर्वत आइबेरियन प्रायद्वीप को शेष यूरोप महाद्वीप से अलग करता है बताएँ। यह है पायरनीज। ऑप्शन सी जिनका भी आंसर आया हुआ है इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है आपका। ठीक है, क्या होता है? पायरनीज होता है। तो इसमें जिनका भी आंसर फ्रेंड्स ऑप्शन सी आ रहा है वो आपका इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर है। Pyrenees is the right answer of this question. चलिए अब हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, पृथ्वी के केंद्र की ओर जाने पर किसी वस्तु का वजन, the weight of an object as it's moves toward the centre of the earth. पृथ्वी के केंद्र की तरफ अगर जाया जाए तो किसी जो वजन के, किसी वस्तु के वजन में क्या परिवर्तन होगा? बढ़ेगा, कम होगा, समान रहेगा या अनंत हो जाएगा? कमेंट करें। चलिए तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी, कम होगा। ठीक है, पृथ्वी के केंद्र की तरफ जाने पर किसी वस्तु का जो वजन है वो कम हो जाएगा। Clear, option B is the right answer of this question. Okay friends, चलिए ले चलते हैं आपको आगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी वायु स्थानीय वायु नहीं है? Which of the following air is not a local air? तो सिरोक्कू, पुनस, मिस्ट्रल, कियोकू। बताएँ कि इनमें से कौन सी एक स्थानीय वायु नहीं है।
चलिए, तो कियूयू होत नहीं होती, ठीक, कियू कौन, किकुयू, सॉरी किकुयू, किकुयू ये जो है हमारी के स्थानीय पवन की श्रेणी में नहीं आती है। Clear? So option D is the right answer of this question. चलिए अगला प्रश्न है फ्रेंड्स कि पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र की सही स्थिति क्या है? What is the exact sorry exact position of the earth's magnetic field? पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र की सही स्थिति बताएं क्या है। ऑप्शन है आपके पृथ्वी के केंद्र के पास, आयन मंडल के नीचे, आयन मंडल के ऊपर, पृथ्वी की सतह से 12 से 16 किलोमीटर के अंदर। बताएं कि पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र की सही स्थिति क्या है। ऑप्शन सी आयन मंडल के ऊपर। क्लियर? तो ऑप्शन सी जिनका भी आंसर आया हुआ है इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही उत्तर है उनका। चलिए, तो ये होती है आयन मंडल के ऊपर। चलिए देखते हैं फ्रेंड्स अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस देश में कॉफी के पौधे की उत्पत्ति हुई थी? In which of the following countries did the coffee plant originate? पता है कि किस देश में कॉफी के पौधे की उत्पत्ति हुई थी? ऑप्शन है आपके वियतनाम, ब्राजील, पेरू या इथियोपिया। कमेंट करें। चलिए, तो ऑप्शन नंबर अगर आपने चुना है ऑप्शन डी इथोपिया, तो सही आंसर है। Option D is the right answer of this question, Ethiopia. Clear? इसके अलावा फ्रेंड्स इथोपिया की जो ओरोमो जनजाति है, ठीक है, कौन सी? ओरोमो। तो इथोपिया की ओरोमो जनजाति ने सबसे पहले कॉफ़ी का प्रयोग किया था, याद रखेंगे, ठीक है। अब कॉफ़ी की उत्पत्ति पूछे किस सदी में हुई थी? 10वीं सदी में। क्लियर? चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न फ्रेंड्स कि मार्गोसा निम्नलिखित में से किस पेड़ से प्राप्त किया जाता है? मार्गोसा इज मार्गोसा तेल होगा यहाँ पे, यस, मार्गोसा तेल निम्नलिखित में से किस पेड़ से प्राप्त किया जाता है? Margosa oil is obtained from which of the following trees? Options हैं आपके बबूल, नीम, फिकस या बांस।
तो मार्गोसा जो तेल है ये नीम के बीज से, ठीक है, इसके अलावा फ्रेंड्स नीम का जो फल होता है उसका जो बीज होता है उससे प्राप्त किया जाता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, जितने भी कीटनाशक दवा होती हैं, दवाइयों बनाने में इसका यूज़ होता है, ठीक है। इसके लिए जो ब्यूटी प्रोडक्ट्स होते हैं इनको बनाने में इसका यूज़ हुआ जा, किया जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन बी जिनका भी आंसर आया हुआ है वो सही आंसर है आपका। चलिए चलिए फ्रेंड जो क्लास है वो आपकी ख़त्म हो चुकी है। ओके, तो आशा करेंगे फ्रेंड जो क्लास है आप सब लोगों को काफ़ी अच्छी लगी होगी। ओके, तो फ्रेंड्स जो लोग क्लास में अभी आए हुए हैं वो लोग क्लास को स्टार्टिंग से ज़रूर देखें, ठीक है, क्योंकि क्लास में काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम लोगों ने डिस्कस किए हुए हैं। ओके, तो फ्रेंड्स आशा करेंगे आप सब लोगों को क्लास काफ़ी अच्छी लगी होगी। जिन भी लोगों ने क्लास को लाइक नहीं किया है सब लोग क्लास को अपने लाइक कर दें। जिन भी लोगों ने फ्रेंड्स क्लास को अपने शेयर नहीं किया है वो सब लोग क्लास को अपने शेयर भी कर दें, ठीक है। सब लोग क्लास को फ्रेंड्स अपने लाइक और शेयर फटाफट से कर दीजिए। चलिए, तो मैं आपका फ्रेंड शिवम कुमार मिलता हूँ फ्रेंड्स आपसे आपकी नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। तो फ्रेंड्स तब तक के लिए आप सब लोग अपना ख्याल रखें, सेफ रहें, पढ़ाई करते रहें। Take care friends, bye bye.